फेस्बुक का जो नया अपडेट आया है इन इस्टीम एड के लिए उसमें I am interested का फॉर्म किसको भरना चाहिए किसको नहीं भरना चाहिए अगर भरना है तो कैसे भरेंगे सब कुछ डिकेल्स में बात करेंगे हम सबसे पहले अपने फेस्बुक को उपन कर लेते हैं यहाँ प क्रॉल करके जाते हैं यहां पर आपको मोनेटाइजेशन वाला फीचर मिलेगा इस पर हम क्लिक कर लेते हैं अब थोड़ा नीचे जाएंगे तो में जो अपडेट है हमारा दोस्तों इन इस्टीम एड को लेकर है यहां पर दोस्तों देख सकते हैं इसका आइकन पूरी तरह हो चुका है और यहां पर हमरा क्राइटेरिया दिया रहता था क्राइटेरिया भी चेंज हो गया है अब इसके हम क्लिक करते हैं तो हमने फॉर्म फिल किया था कि पूरी तरह से ह?, यहीं रिजेक्ट हुआ है इस पे भी हम बात करेंगे और हमने ऐसी क्या गलती किया था जो की reject हो गया अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि ये form किसको feel करना चाहिए किसको नहीं feel करना चाहिए अगर दोस्तों आपके page पे कोई भी violation है जैसे page has been some issue या growth at risk या monetization impact अगर इस तरह का problem आपके page या profile पे है तो आपको ये form नहीं भरना है मैंने ये form भरा था इसलिए ये reject हो गया है violation क्या है मेरे page पे मैं आपको दिखा देता हूँ यहां से back चलते हैं अपने नाम पर click करते हैं three dots पे click करते हैं और status पे चले जाते हैं यहां पे दोस्तों आपको दिख जाएगा profile growth at risk इस पे हम click करते हैं तो यहां पे दोस्तों हमारा जो violation ही ये दिख जाएगा ये violation है फिर भी हमने ये form भरा था तो ये reject हो गया तो इस तरह से आपको गलती नहीं करना है अब यहां से back बेका जाते हैं back आने के बाद दोस्तों अब form भरना किसको है form वो सभी लोग भर सकते हैं जिसके page या profile में कोई violation नहीं है कोई issue नहीं है चाहे नया creator हो चाहे पुराना creator हो अब हम form भरेंगे कैसे ये हम बात कर लेते हैं यहां से back आने के बाद आपको यहां पे see professional dashboard पे click करें है बिल्कुल नीचे सीधा और सबसे simple तरीका बता रहा हूं थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे और नीचे यहां पर आपको एक option मिलेगा creator support का आपको इसपे click कर लेना है इसपे click करने के बाद यहां पर monetization वाला जो option है आपको इसपे click कर लेना है अब थोड़ा सा wait क करना है यहां पर आपको दिख जाएगा program eligibility आप इसपे click करेंगे इसपे click करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे यहां पर आपको in stream add दिखेगा आप इसपे click करेंगे इसपे click करने के बाद यह आपका पूरा form आपके सामनी आ जाएगा यह आपको पढ़े लेना है ठीक है अच्छे से पढ़ लेना है और अच्छे से समझ लेना है यह जो invite-based program है जो content monetization tool यह 2025 तक देगा उससे उसके बाद यह criteria based कर देगा तो अभी आपका invite-based इसलिए आप form भरेंगे जब सब को देगा तो आपको भी मिल जाएगा और form भरना कैसे है वह आप समझ लिजे यहां पर दोस्तों एक दिख जाएगा आपको in this form आपको इस पर क्लिक कर लेना है अब अच्छे से समझ लेना दोस्तों form भरना कैसे है जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर एक नया page open होगा अब यहां पर आपको form भरना है मैं already form भर चुका हूं मैं form नहीं भरू जो फेस्बुक में add की है email id वो email id डालना है वैसे आप कोई सब भी डाल सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर आपको अपने फेस्बुक का URL जो link होता है वो आपको डाल देना है link कहा मिलेगा आपको अच्छी तरह पता है दोस्तों status में जब जाएंगे यहां पर मैं social media account जैसे आपका Instagram हो या YouTube channel का link आपको यहां पर डाल देना है डालने के बाद यहां पर आपको दिखेगा let's do this आप इस पर क्लिक करेंगे आपका form successfully submit हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आपको form feel करना है submit करना है धान रे दोस्तों कोई भी violation हो आपके page यह profile पे यह form आपको submit नहीं करना है तो दोस्तों इस वीडियो से आपको थोड़ा भी help मिला हो थोड़ा भी कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करके प्यारा सके में जरूर कर दिजिएगा अगर यह वीडियो यूटूब पर देख रहे तो subscribe कर लिजे और facebook पर देख रहे तो follow कर करेंगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक क्लिए टाटा बाई बाई